हलो मेरे फ्रेंड्स आप सभी कैसे हैं उमीद है कि आप सभी अच्छे ही होंगे अपने घर पर तो फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ ब्रेट पकोड़े की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ और यह जटपट बन कर तेयार हो जाते हैं तो फ्रेंड्स आप वीडियो में बने रह इसमें थोड़ा सौप एट कर दें एक चुटकी अल्दी पौडर एट कर देते हैं हल्दी पौडर एट करने से अच्छा कलर आएगा वन टीश्पून धनिया प्मद्र लाल मिर्च पाउडर अपने सौक चौण इसमें अड़ कर सकते हैं नमक भी आप स्वाद के अनुसर इ कर दे यह दिए आपके हां बच्चे हैं तो इस लाल मिर्च को या हरी मिर्च को सकते हैं इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी एड़ करती हूं इसका बैटर तयार कर लें इसको थोड़ा सा गाड़ा रहने दे बहुत ज्यादा लिक्विट फॉर्म में ना करें यह हमारा बैटर बनकर रेडी हो चुका है तो हम कुछ ब्रैड ले लेते हैं ब्रैड को बीच से कट कर लेते हैं बीच से चाको की हल्प से इसको कट कर लें ऐसे काट कर इसको डी फ्राय करेंगे तो अच्छे शेप में आ जाते हैं जटपट बनकर रैसीपी तेयार हो जाती है फ्रेंड्स ब जब अच्छा गरम हो जाए तब ही इसमें ये ब्रेट पकोड़े एड़ करें तीन से चार मेट में अच्छे से डी फ्राइ हो जाते हैं ये ब्रेट पकोड़े जब ये हलके नीचे से गोल्डन ब्राउन दिखने लगे तब इस्पून की हेल्प से इसको पलट दे ये देखिए अच्छा इसमें गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है तो फ्रेंट्स ये खाने में बहुत ही स्वाधिश लगता है फ्रेंट्स ये आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा इंडियन रेसिपीज भी सीमा को तो सब्सक्राइब कर लें और फ्रेंट्स जो भी मैं किचिन प्रोडक्ट यूज करती हूँ उसका लिंक मैंने आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर किया है एक बार आप उस लिंक में जाकर जरूर देखें ये अच्छे और यदि आप मेरे चैनल में नए हूँ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आप मेरे सारे वीडियो देख पाए फ्रेंट्स ओके फ्रेंट्स टेक क्यर बाए बाए